सब्सक्राइब कीजिये ली हिंदी उर्दू चैनल को और प्रेस कीजिये इस बैल आइकन को हमारे Tech वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हलो दोस्तों गर्दू चैनल में आप सबीका सब्क्राइब है दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं आपके Windows 10 PC आफिर आपके Windows 10 laptop में Caps Lock को disable करने के लिए दोसरी की कैसे यूज करते हैं इस वीडियो में नहीं सिखने वाले तो जैसे दोस्तों अगर आप क्याप्स लॉक को अगर आप इनेवल करने के लिए क्याप्स लॉक यूज करते हैं अगर आप इसको डिसेबल करने के लिए भी आप क्याप्स लॉक की यूज करते हैं अगर आपको जो है डिसेबल करने के लिए दुसरी की सेट करना है आपके विंडोस चैन में तो आप इसको तो इसके लिए तो Windows की Hold कीजिए और आई प्रेस कीजिए Windows Settings आपको Open करना यह Short Cut किए Windows Settings Open करने के लिए Windows Settings में आपको जाना है करना है अडवांस की Settings में इस तरीकी से जाने के बाद दोसों यहां पर आपको एक Option मिल जागा दोसों प्रेस दी शिप्ट की यह वाला Option आपको चेक कर लेना है और इसके बाद अपलाई पर क्लिक करना है और उके पर क्लिक करना है इसके बाद दोसों इन फीचर जभी भी आप क्लिक करना के बाद अपको यह कंड़ा करेंगे काप स्लॉक की से उसके बाद आपको जो है टर्न-अफ करनाEven कि डिसेबल करना तो आप वहकी यूज़ नहीं कर सकते आपका कैप्स लॉगशी नहीं होगा तो अगर को डिसेबल करना है तो शिफ्ट की आपको यूज़ करना पड़ेगा तब जाएगा तो यह काफी यूसफुल सी ट्रिक है तो कभी कभार क्या होता है आपको काफुल करके रखना है तो आप यह मिधर्ड ट्राइब कर सकते हैं अगर आप डिसेबल करना चाहरे तो आप शिफ्ट की यूज़ कीजिए आपका काफुल हो जाएगा तो ब क्याद रहते हैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ठाइम क्यों